एपिसोड 7 में हम लोग देखते हैं कॉन्फिक्ट बाउंडरी को जहाँ पर हम लोग को पर चलता है कि अब वार्ड शुरू हो गई है रेवन और उसके सभी सोल्जर्स और साथ मेही शालेट, रोसेल और रिट्स भी उसा भी लोगा मिलकर बैडल में काफ़े दर कमान मचा रहे होते हैं और दुश्मनों की बैंड बजा रहे होते हैं पर अर्ड की फादर यानि रेवन की हलत तो काफ़े दर बूरी होती है पर फिर भी वो लड़ रहे होते हैं अगले सी में वोर खतम होती है जहां पर अर्स को पता चलता है कि दुश्मनों ने केनरा आर्मी को 50% से आउट नमबर किया पर फिर भी लोविंड की फोर्स ने काफ़ी अचा पफॉर्म किया और रेवन की वैसे अंत में उन लोगो फोर्ट्रेस वापिस मिल गया ये कैमपेन पूरे एक मेने तक चला अर्स अब बताते है कि मेरे फादर मेरे बारवे जनम दिन के चार दिन बाद वापिस आए पर इस समय तक उनकी हलत काफ़े जादा बुरी हो गए थी अगले सी में हम लोग अर्स के भाई भेनों को देखते हैं रेवन की हालत बुरी देखकर वो लोग सोते लगते हैं कि क्या आप उनके फादर मरने वाले हैं वहें पर अब रेट्स और बागी सबी लोग गेट के बाहर खड़े थे लेकिन तब ये अर्स हाँ पर आता है ये सुंगर रेवन तब थोर से दुक्यों रहता है और अब और से कहता है कि मैंने आपको एक लेटर भेजा था जिसमें मैंने बताया था कि रेवन ने काफी दाद अच्छी बैटल करी पर फाइट खतम होने के बाद ही वो भेषश हो गए लोड रेवन की हालत पहले से खराब थी और इस कैमपेंड की वैसे उनकी हालत और खराब हो गई है वो सुंगर रर्स कहता है कि इसका मतल्य मेरी गलती है क्योंकि मेरी वैसे उन्हें बैटल में जाना पड़ा तो रेवन की हालत पहले से खराब थी वो सुनकर आर्ष कहते हैं शुक्रिया इतना दियालू होने के लिए अगर मेरी फादर की हलो थोड़ी ठीक होती है तो प्रीज मुझे बता देना तो वो लोग भी कहते हैं पर आप कहां पर जा रहे हो जिस पर आर्ष कहते हैं कि मैं ट्रेनिंग करने जा रहा हूं मैं होप करती हूँ कि वो जादा इंजर ना हो जाएं तब हैं लोग देखते हैं कि उनकी घर पर लीश या जाती है जो कि कहती है कि माफ करना इतनी रात में आने के लिए तो वो लोग उस कहते हैं कोई बात ने लेकिन क्या हुआ है तो लीशा कहती है कि मुझे अर्स की काफी ददा चिंता हो रही है क्योंकि काफी समय से हम दोनों एक दूसरे को लेटर्स भेजते आ रहे हैं अर्समेशन लेटर को अच्छे तरीके से लिखते हैं और ओनेश्ट इमोशन से लिखते हैं पर जब से वोश रुआ है मुझे लगता है कि अर्सवर से बतल गया है ये चीज़ में उनके लेटर के लिखने के तरीके से बता सकती हैं ऐसा लग रहे है कि अर्स काफी दूर होते जा रहे हैं उनके लेटर के अंदर वोवाले iPhone से नहीं रहे उन्हें कुछ हुआ है क्या वो सुंगर रिर्स अब उसे कहते है कि इस गलती के लिए अर्स को माफ कर देना उसे गुसा मत होना दरसल उनके कुछ रीजन्स है जिस पर अब लीशे कहती है कि मैं गुसा नहीं हो मुझे बस चिंता हो रही है मुझे बताओ कि क्या चल रहा है ये सुंकर रोसेल और शालेट अब रिर्स से कहते हैं कि इसे बता दो कि क्या चल रहा है तो रिर्स अब लीशे को समझाता है कि पिछले एपिसोड की एंडिंग में क्या हुआ था कि अर्स एक्जिक्यूशन नहीं देख पाए अर्स किसी को मरतावा नहीं देख सकते हैं जिसकी वएसे उन्हें घर पर ही रहना पड़ा जिसकी वएसे वोर में लोड रेवन को जाना पड़ा और उनकी और हलत खराब हो गई इस वज़े से अर्स को काफी पस्तावा हो रहा है ये सुंकर लीशे कहे थी ओ, मुझे माफ करना मुझे सब के बारे में नहीं पता था मैं खुद को अर्स की फ्यौन से कहती हूँ पर जब अर्स को मेरे ज़रूर थी मैं उनकी मजद ही नहीं कर पाई क्या आप लोग प्लीज मुझे बता सकते हो कि मुझे अर्स कहाँ पर मिलेंगे उनके बताने पर लीशा अब ट्रेनिंग ग्राउंड बे आ जाती है वो देखती है कि अर्स अंदर काफ़ी तदर ट्रेनिंग करा था पर वो काफ़ी चोट भी खा रहा था वो गाड़ अबर्से कहते हैं कि आपको थोर से रेश कहना चीए आप और दर ट्रेनिंग हैंडल नहीं कर सकते हो जिस पर अर्स कहते हैं नहीं मेरे फादर की कंडिशन इतनी जादा बुरी थी पर फिर भी वो गोर में गए तो मैं जो कर रहा हूं वो तो कुछ भी नहीं है मुझे सबी लोग को प्रोड़ेट करना है मुझे इतना केपिबल बनना है ऐसा बोलने के बाद अब बश ट्रेनिंग को कंटीनू करता है ये देख कर लीश है थोड़ सी परेशान होकर वहाँ से चली जाती है वो देख कर एड़ सब उसे कहते है कि क्या अब अर्स से बात करोगी जिस पर लीशा कहती है कि यह भी सही मोका नहीं अर्स से बात करने का तब अचाना से वहाँ पर मेड आती है और वो बताती है कि लोड रेवन को होश आ गया है ये सुनी के बाद सबी लोग खुश हो आते है वेपर रोसेल कहते है कि चलो इसके बार में हम लोड अर्स को बताते है पर तब योग मेड उनसे कहते है नहीं लोड रेवन सबसे पहले तुम तीनों से मिलना चाते है यानि कि शालेट, रोसेल और रिड्स से अगले सी में वो लग आप रेवन के पहुश दे जहापर रेवन उनसे कहते है कि माफ करना मैं भ्योश हो गया था जिसके उसे तुम लोग को परिशानी हुई होगी ये सुनने के बाद शालेट अब उनसे धुरस बमजाग करने लगती है जिसे देखर रेवन उसे चुपकर आता है तो रेवन उसे कहते हैं कि कोई बात नहीं इस समय पर मैं तुम लोगों से एक लोड के तोर पर बात नहीं कर रहा हूँ तो रेवन कहते है कि आपके कहने का ये क्या मतलब है जिस पर रेवन कहते हैं कि तुम लोगो अपनी लाइफ यहाँ पर पसंद आई या फिर नहीं जिस पर रेट्स कहते हैं कि मेरी पहले की लाइफ तो काफी बिकार थी पर ये वाली लाइफ एक हैवन की तरह है वहें बाकी से भी भी कहते हैं कि हम यहाँ पर काफी इंजॉई करते हैं यह जगा हमारे घर की तरह हैं यह सुनकर रेवन खुश होते हैं और वह लोगों से कहते हैं कि मैंने तुम लोगों को यहाँ पर इसे बुलाएं क्योंकि मुझे तुम्हें कुछ बताना है दरसल मैं थोड़े समय बाद ही मरने वाला हूँ ये सुनकर इटस उसे कहते है कि आप ये क्या कह रहे हो ऐसा नहीं होगा जिस पर एवन कहते है कि मैं अपनी खुद की बोड़ी को अच्छी से जानता हूँ मेरे पास काफी कम समय बचाए इसलिए प्लीस मेरी बात सुनो पता नहीं फिर मैं कभी बोल पाऊंगो या फिर नहीं जब वर्स तुम तुम तीनों को सबसे पहली हाँ पर लेकर आया था तो मुझे नहीं पता था कि तुम लोग क्या करोगे इस तुम एक मैल के नो जालेट तुम एक लड़की हो और उसे तुम उस समय पर ऐसे पांस साल के थे पर अब देखो तुम तीनों हमारे डोमेन के सबसे पाउरफुल पिलर्स बन गए हो मैं काफी श्चिक के खुजारू कि तुम लोग हाउस लोवेंट में आएं तुम सबी लोगों पर मुझे गर्व है यह सुने के बाद सबी लोग काफी हरान हो आते हैं रेवा नहीं अब उन लोगों से कहते हैं कि प्लीज मेरे एक फेवर पूरा करना यह अर्स से रेटेड है दरसल अर्स इतना ताकत और नहीं है कि वो बैटल फिल्म में जा पाए तो इस समय पर उसे एक लोड बना देना काफी गलत रहेगा इस समय पर मैं काफी जल मरने वाला हूँ अब मुझे रिलाइस हो रहा है कि कितना कुछ मुझे करना चाहिए था पहले जब मेरे पास समय था तब मुझे अर्स को बैटल फिल्म में लेकर जाना चाहिए था और बताना चाहिए था इस दुनिया के बुरी रियालिटीस के बारे में जिससे कि मैं उसे उन सबसे प्रोटेक्ट कर सकूँ पर अब काफी द्यादा लेट हो गया है इसलिए मैं तुम तिनों से भीक मांग रहा हूं कि प्लीज अर्स को सपोर्ट करना ये मैं एक लोड के तौर पर नहीं बोल रहा हूं मुझे पता है कि मैं objective नहीं हो रहा हूं पर अर्स काफी द्यालू है सबी लोग उसे काफी द्यादा प्यार करते हैं जैसे तुम लोगों ने अपने आपको प्रूव किया है उसे तरीके से अर्स की possibility हैं कि वो दूसरों की potential को देख सकता है मुझे काफी द्यादा गर वे अर्स को अपना बेटा बुलाने में इसे फ्लीज हमेशा अर्स की मयद करना ये सुंकर रोसल काफी दुखी आता है और कहते हैं कि अगर लोड अर्स मेरी मयद नहीं करते तो पूरी जिन्दगी बर मुझे criticize किया जाता और मैं कभी भी अपनी family के साथ understanding नहीं बना पाता लोड अर्स ने मुझे confidence दिया तो लोड अर्स की महत करने के लिए मैं और ज़्यदगी को एक meaning दी तो आपको ये कहने के भी जूरत नहीं है हम लोग तो उसकी definitely महत करेंगे ही अर्स के अलावा हम लोग किसी को भी सब नहीं करेंगे मैं अब रिट्स कहते है कि मेरा भी यही कहना है मैं किसी भी बन्दे को लोड अर्स के रस्ते के बिश मैं नहीं आने दूँगा मैं कसम खातों कि मैं लोड अर्स को बचाने के लिए कुछ भी करूँगा भले ऐसा करने में मेरी जान क्यों न चली जाए ये सुनकर रेवन कहते है कि जान जाने की बात मत करो जिन्दा रहो और अर्स का प्रडेट करते रहो उन तीनों की बाते सुनने के बाद रेवन काफी जादा खुश आती है महीं पर आप वो तीनो, काफि तता Emotional हो का रेवन का शुक्रया करते हैं क्योंकि रेवन होने उनको मोका दिया उनके घर के अंदर रहने के लिए यह सुनने के बाद रेवन काफी खुश होते हैं और कहते हैं कोई बात नहीं जिसके बाद अवलीशा अंदर जाती है वहें पर हो तीनों कमरे से भाहर चले जाती है इसके बाद अवलीशा काफ है अच्छे से रेवन को अपना introduction देती है जहाँ पर रेवन अवलीशा से माफि मांगता है कि लीशा को रेवन कितनी बुरी हालत देखने को मिल रही है जिस पर लीशा कहती है कि ऐसी कोई बात नहीं है तब ही रेवन अब लीशा से कहती है कि क्या तुम्हें याद है चाहम लग पहले बार मिले थे ये सुंकर लीशे है हैरान हो आती है और कहती है कि क्या हम लग पहले बे काई मिल चुके हैं जिस पर एवन कहते है हाँ मैं ही वो परसन था जिसे रिक्वेस्ट किया था कि आपके एंगेजमेंट अर्स के साथ हो जब मैंने पहरी बार तुम्हें देखा तो मुझे लगा कि तुम्हें एक अमीर बाप की बेटी होगी और वैसा ही एक्ट करती होगी पर तुम बिल्कुल अपोजिट थी तुम बहुत ज़़ा दयालू थी तब मैंने डिसाइड कर लिया था कि मुझे तुम चाहिए हो जो कि अर्स के साइड रहे और मेरा बेटा इतना भी कमाल का नहीं है तुम लीशा कहती है नहीं ऐसा बिल्कुल भी नहीं है जिस पर लीशा भी रोते हो कहती हैं मैं पूरे दिल से अर्स से प्यार करती हूँ वो सुनकर रेवन खुश होते हैं और उसका शुक्रे करते हैं और अब उसे कहते हैं कि प्लीज अर्स को बुलाओ अगले सी में लीश्या भाड जाती है और अब उन तिनों को बताती है कि रेवन लोड अर्स से मिलना चाती है यह सुनका वो लोगर्स को बुलाने के लिए जाए रहे होते हैं लेकिन तब लीश्या रिट्स को रोकती है और अब उसे कहते हैं शुक्रिया आप काफी ददा धयाल हो आपने लोड रेवन से मेरी बात करें जिस पर रिर्स अब कहता है कोई बात नहीं इसके बाद लीश याई भी भात से चली जाती है वहें पर रिर्स अब अकेला खड़ा होकर यह याद करता है कि वो किस तरीके से यहाँ पर आये था और लोड रेवन ने उसे कितनी अची ट्रेनिंग दी और रेवन रिर्स से कितना अच्छा बिएव करते थे वो तो रिर्स को अपने बेटा ही मानने लगे थे यह सब को सोचने के बाद अब रिर्स काफ़े दाई मोश्टन होदाता है और रोने लगता है क्योंकि रेवन के पास आप काफ़ी कम समय बचा है जीने का अगले सीन में हम लोगा बर्स को देखते हैं जो कि अपने फादे के पास पहुंचता है वो उन से कहते हैं कि मैंने सुना कि आपको होश आगया है कि आप बैतर फिल कर रहे हो अब जिस पर रेवन कहते हैं माफ को न तुम एतनी देर रात में मैंने बुलाया तो अर्स कहते हैं कोई बात ने वैसे जब फाइटिंग पर गए हो थे तो आपको जो बिमारी है मैंने उसके ओपर काफी तरीकी की रिसर्च करी और मैंने काफी जादा हर्बर मेडिसिंस बनाई जो कि मैं आपके ओपर ट्राय करना चाहता हूँ मैंने एक डॉक्टर से ही बात करी आप काफी जल्दी ठीक हो जाओगे ये सुनकर रेवन अबर से कहते हैं कि बेटा तुम तो सही में बड़े हो गई हो ये सुनकर रडशोक जाता है ओने पर रेवन अब उसे कहते हैं कि जब मैंने पहली बार डिसाइड किया था कि मैं एक वोर्या बनुगा तो शाय से मैं उस समय पर तुमारी ही उमर का था रेवन अबर्स को बताते कि मेरा जनम लैंबग में नहीं हुआ था बलकि मिस्यान की प्रोविंस की एक फार्मिंग विलिज्ज में हुआ था उस जिएका जो लोड था वो काफ़े दा बुरा था वो हमसे काफ़े दा टैक्स लेता था जिसके से वहां की लोगों को गरीबी में रहना पड़ा मैं सब कुछ देखना सहन ने कर पाया तो मैं घर से भाग गया और सिटी के अंदर आ गया उस समय पर मैं सिप 10 साल का था जिस दिन मैं सिटी मैं था उस दिन मिस्यान के गवर्नर उस सिटी को विजिट करने आये थे तो वहां के जो लोकल लोड थे वहां पर पार्टी कर रहे थे उनके साथ उस समय का मेरे को जादा कुछ याद नहीं है पर एक चीज़ मुझे अच्छे से याद है जब मैंने गवर्नर को पहली बार देखा कि वो कितने माइटी लग रहे थे एक वोरे के तरह और सभी लोग उन्हें पसंद कर रहे थे वो देखा में काफ़ दद इंस्पायर हुआ कि मुझे भी ऐसा ही परसन बनना है जो कि काफ़ सोलजर्स को एक साथ लीड़ कर सके इसलिए मैंने काफ़ी मैनत करी और काफ़ी बैटल जीती मैंने अकेले तलवार बादी सीखी और एक सोलजर बन गया मेरी हार्डवक को लोग पहचाने लगे और लोड लियूमेर ने मुझे अपॉइंट किया और फिर मुझे खुद की डोमेन भी मिली समय सही मैं बहुत जल्दी दोड़ता है सबी सीटीजन्स मेरी फैमली लेंबग में जो भी रहते हैं वो मेले काफ़े ज़दा प्रेशेस हैं मैंने अपनी पूरी सिंदगी उन्हें प्रोटेट करने में लगाई हैं तब यह अब रेवन को काफ़ी जोड़ से खास यान लगती है जिससे एक गर अबर्स परिशान हुजाता है रेवन अबर्स से कहते हैं कि मेरी हालत और साथ खराब हो गए है और मुझे पता है कि इस चीज़ का रिस्पोंसिबल तुम अपने आपको मानते हो पर रिस्पोंसिबल तुम नहीं हो ऐसे जिन्दी की जीने का मैंने खुद चूस किया है तुम्हें बिल्कुल भी फिल नहीं का नाची है कि तुम्हारी वज़े से मेरी यालत हुई है रेवन अब अबर्स का हाथ पकड़ लेते हैं और कहते है कि प्लीज मेरे लिए सबी लोग का ख्या लगना ये सुनकर अबर्स अब समझ आता है कि रेवन के इस बात की कहने का मतलब क्या है कि रेवन जा समय तक नहीं जीएंगे अर्स अब से दुखी होता है पर अब वह अपना को कंट्रोल करता है और अपने फादे से कहते हैं मैं सब ही लोग को जरूर प्रोटेट करूँगा यह सुंगर रेवन काफी इंप्रेस होते हैं और अबर से कहते हैं कि तुम सही में बड़े हो गए हो माफ करना मेरा बेटा हो ना तुम्हें ले काफी बर्डन होगा जिस पर अर्स कहते हैं नहीं मैं काफी शुकर गजारू कि मैं आपका बेटा हूँ तब रेवन भी खुश आते हैं और कहते हैं कि तुम बिलकुल एक बड़े आदमी की तरह बात कर रहे हो वैसे तुमारे और लीशा की बीच में चीज़े कैसी चल रही है यह सुने के बाद अर्स वासर शर्मा जाता है रेवन अब अर्स से कहते हैं कि लीशा काफी अची है वो बिलकुल अपनी ममी पर गई है वो सुनकर अर्स उनसे कहते है कि क्या अप लीशा के फाद हैमोंड को जानते हो जिस पर हो कहते है हाँ जब में 16 साल का था तो लोड ल्यूमेर ने हम दोनों को कहा था कि हम दोनों एक दूसरे से मौक बैटल करें रेवन अब इसे तरीके से अर्स के साथ पूरी रात बर बात करते रहते हैं अर्स ने कभी भी अपने फादे के साथ इस तरीके से बात नहीं करी थी अर्स काफी इंजोई भी करता है पर उसके फाद उसको डाटने भी लगते हैं वहें पर अर्स की पूरी फैमिली आकर रेवन के साथ बात कहने लगती है और उन्हें अच्छा फिल करवानी कोशी करती है परेंस सब के बावजुद भी अगली सुबा अब लोड रेवन मर जाते हैं इसके बाद हम लोगों को लोड रेवन का फ्यूनरल दिखाये जाता है जहां पर अर्स सब अपने भाई बेनों को बलाता है और उसे कहता है कि हमारे फादे काफी कमाल के थे उन्हें गुडबाई करो अर्स भी अप सामने जाकर फूल चड़ा देते हैं और वो काफी ज़दे इमोशनल हो जाता है और सब सबी लोगों से कहने लगता है कि मेरे फादर ने मुझे काफी सारी चीज़ें सिखाये थी वो काफी ज़दे कमाल के परसन थे रात में मरने से पहले उन्होंने मेरे साथ काफी सारी बाते करी थी उन्हों लेंबर्ग और पूरी इस प्रजा को मेरे भरों से छोड़ा है और सब सबी लोगों से कहने लगते है कि मैं अपने फादर की जितना ताकत और नहीं हूँ पर जिस तरीके से मेरे फादर नहीं किया था मैं किसम खाता हूँ कि मैं तुम सभी लोग की काफ़ दा चिंदा करूँगा और सभी लोग को प्रेक करूँगा इसलिए प्लिस मेरी मत करना तुम सभी वहीं पर लोड रेवन की जानी के वे से पूरी प्रजा भी काफ़ी दुखी होती है पर लोड अर्स की बास सुनने के बास सब्धी लोग मोटिवेट होकर कहते हैं कि हाँ हम लोग अर्स के लिए सब कुछ करेंगे वादन मानने लागी थी, वहाँ पर इन सब को शाहलेड अभ याद कर रही होती है वहाँ पर रोसेल भी याद करते हैं कि जब वो धेर राद तक पढ़ाइी कर रहा था तब ही वहाँ पर रेवन आये थे रेवन ने रोसेल से कहा था कि तुम इतनी देरा तक study क्यों कर रहे हो जिस पर रोसेल कहते है कि मैं ऐसा इसलिए कर रहा हूँ जिससे कि जल्दी से जल्दी मैं लोड अर्स के काम आ सकूँ ये सुनकर रेवन काफ़े दा इंप्रेस होते हैं और अब अपने ब्लैंकेट को उतार कर उसे रोसेल को पहना देते हैं रेवन अब उसे कहते हैं कि तुम अभी बच्ची हो बड़े होने के लिए तुम्हारे पास अभी भी समय है इसलिए अपने आपको जादा पुश मत करो अर्स के साथ ग्रो करते हैं अपने समय को इंजोई करो जिसके बड़ अब लीशिया भी याद करते हैं कि जब वो रेवन से बात करके जाने वाली थी तब लीशिया अब रोट वे कहते हैं लीशिया अब रोट वे कहते हैं लोड रेवन प्लीज मुझे माफ करना क्योंकि अभी जो मुझे फिलिंग आ रही है वो गलत है पर ये फिलिंग जब मुझे ये सिनेरियो देखकर आ रही है इससे मुझे काफ़ी जादा खुशी हो रही है कि सबी लोग अर्ष को कितना ज़्यादा चाते हैं वो अर्ष को फैमली मानते हैं किस फैमली का पॉर्ड बनना चाती हूँ जो कुछ भी मुझे होगा मैं करूँगी अर्ष को प्रोड़िक करनेfront के लिए ये सब कुछ देखने के बाद अर्ष सभी का शुगर है खुद की बेटे नहीं मारा है क्योंकि वो बैड़ा चाहता था कि अगला गवनर वो बने यह सब कुछ बात एक लड़की सुन लेती है और अवन दोनों बंदों के पास अगर कहती है कि मुझे इन सब के बारे में और बताओ जितना भी तुम लोग को इन सब के बारे में पता ह करने वाले हैं नेक्स्ट एपिसोड जो कि अगले आफ़ते आएगा उसे मिस मत करना तो जली से सब्सक्राइब करके और नोडिफिकेशन होन कर दिना जैसे कि जैसे एपिसोड आएगा तुम लोग को देखने को मिल जाएगा आज के लिए इस वीडियो को लाइक करके जाना मिलते हैं अगले एपिसोड में तब तक के लिए बाई बाई